हलो वीबस, डेली हेल्ट टिप्स में आपका हार्दिक स्वागत है फ्रेंट्स इसी तरह के हेल्ध रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल डेली हेल्ट टिप्स को सब्सक्राइब करना ना भूले आज मैं आपका बताऊंगी रोजाना दही खाने के फाइदे दोस्तों कौन दही से प्यान नहीं करता? ये एक स्वादिष्ट वियंजन है जिसे हम गरम पराठा या फिर चास के रूप में खा सकते हैं दही जियादतर भारत्य परिवारों में इस्तेमाल किया जाता है लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि इस बहु मुखी वियंजन में करी स्वासिलाब भी है जी हाँ, यहाँ यहाँ बताया गया है कि दही आपको स्वस्त रहने में कैसे मदद करता है चलिए जानते हैं अगर आपको मारे वीडियो पसंद आया तो अप लाइट कीजे और साथी साथ इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंट्स में श्रेर भी कीजे पहला है पाचन सुधाने में मदद करता है दही दही में मौशूद पोशक तत्व आसानी से आपके पाचन तंत्र द्वारा अवशोशित होते हैं इतना ही नहीं यह आपके द्वारा खाए गए अन्य खाद्यपदाद से पोशक तत्वों को सोखने में भी मदद करता है यह मसालेदार घोजन के साथ भी इस्तेमाल किया जा सकता है क्योंकि दही थंडा होता है और गर्मी को बेसर करता है जो कि इन खाद्यपदाद द्वारा निर्मान होती है फ्रेंस एक ताइवानी अध्यायन में ये भी पाया गया है कि दही एच पाईलोरी सांक्रमन का इलाज करने में सहायक होता है जो कि पेप्टिक अलसर के कारण होता है दूसरा है दिल के लिए स्वस्त दोस्तों आजकल अधिक सेदे की वा लोग दिदे रोक के शिकार हो रहे हैं दही लेने से स्वस्त दिल बनाय रखने में काफी ज्यादा मदद मिल सकती है ये उच्छ रत्चाप के जो खिम को कम करता है और साथ ही केरोटीड आर्प्रिस के मुटाई को रोकता है जिससे कोलेस्ट्रॉल के सर को कम करने में मदद मिलती है दोस्तों जीन को दूद की एलरजी है उनके लिए अच्छा होता है दही फ्रेंग्स कुछ लोग जो दूद का सिवन नहीं कर सकते हैं क्यूंकि वो लैक्टोस असहिश्णू है सुरक्षित रूप से दही का उप्योब कर सकते हैं ये दूद में लैक्टोस मौजूद है जो लैक्टिक आसिट को बदलता है जिससे ये पचानी में आसान हो जाता है इसके लावा आप पोशन को बढ़ावा देने से वंचित नहीं होते हैं जो दूद प्रदान करता है रोग प्रतीरोधक शक्ती को बढ़ावा देने में मदद करता है दही फ्रेंस दही में अच्छा वैक्टीरिया मुझूद है जो कि शरीर में उपस्तित कई सुक्षम जीवों से लड़कर अपनी प्रतीरक्षा प्रनाली को मजबूत करता है ये महीलाओं में योनिक खमीर सांकरमन को रोकने में भी उप्योगी है स्वाद जोनने के लिए कडिक के रूप में इस्तिमाल करने से ये गुन कम नहीं होते हैं दोस्तों आपके दांतों और हड़ियों के लिए अच्छा होता है दही सभी डारी उतपाद आपकी हड़ियों के लिए अच्छे हैं और दही अलग नहीं है दूद की तरह दही में फॉस्फरस और कैल्शियम की मातरा बहुत ज्यादा होती है ये आपके दांतों और हड़ियों के लिए काफी ही ज्यादा फायरेमन होता है क्योंकि दोस्तों इससे हड़ि के विकास में मदद मिलती है और आपके दांतों को मजबूत भी बनाता है आपको हड़ियों की देखभार करना ज़रूरी है यदि आप अभी शमी, औस्कियोपरासिस और गाटिया जैसे दर्दिनाक रोगों से बचना चाहते हैं तो दही का सेवन करें फ्रेंट्स, स्किन केर उतपात के रूप में इस्तिमाल किया जा सकता है दही जिंक, विटामिन E और फोस्फरस जैसे पोशक तत्व दही को एक प्राकुलूतिक स्किन केर उतपात बनाते हैं और अक्सर इसे घरेलू पैक में घटक के रूप में उप्योग किया जाता है फ्रेंट्स, दही, बेसन और चुने के रस्ता एक साधारन मिक्षन घर पर बनाकर लगाने से आपको एक आकरशक और चमकदा चहरा मिलेगा फ्रेंट्स, रूसी से छुटकारा पानी में मदद करता है दही दोस्तों कई विग्यापनों ने दावा किया है कि रूसी के इलाज के लिए जादूई रसाइनिक सूत्र मिल गया है लेकिन दही एक सरल होममेड सल्यूशन हो सकता है दही रूसी से छुटकारा पानी के लिए अच्छा क्यूं है चलिये जानते है क्यूंकि दोस्तों इसमें लाक्टिक आसिर होता है जो की कवक विरोधी गुन होते हैं और क्या आपको इसके लिए अनिसमाग्डियों को भी जोडने की जरूरत नहीं है बस कटोरे में कुछ दही को सचेद करें और इसे अपने खोपड़ी में जोडें इसे एक घंटे तक छोड़ दें और पानी से ठीक से दोलें आपका वजन कम करने में मदद करता है दही दोस्तों जब भी पोशन विशेशक यह योजना बनाते हैं तो इसमें शामिल होने वाली पहली चीज दही है इसमें मौझूद क्याल्शियम आपके शरीर को अधिक कार्टीसोल पंपिंग से रोपता है कार्टीसोल का हार्मोन आसंतूलन उच्छ रक्तिचाप, मुटापे और कुलिस्ट्रॉल जिसे कहीं समस्याओं के लिए जिम्मेदार होता है तनाब और छिंता को खत्म करने में मदद करता है दही फ्रिंट्स तनाब में होने की कारण आपका स्वास्या खराब हो सकता है आज के संसार में आराम और पुनरुथान करने के तरीके तलाशना जरूरी है अनी चीजों के साथ दही खाने से निक्षित्र रूप से मदद मिल सकती है दही ना केवल आपके पाचन तंत्र को दुरुस्त रखता है बलकि मास्तिशक की क्रियाविजी को भी प्रभावित करता है डाइट में ज्यादा से ज्यादा दही का सिवन आपके तना और चिंता को कम करने में मदद करता है और फ्रेंड्स अगर आपका स्वभा छेचिडा हो चुका है तो दही आपके मूद को बहतर बनाने में भी मददगार है ये सबी स्वासिला आप दही को एक चांदार खादिय पदार बनाते हैं जो आपको और आपके परिवार को देनिक आधार पर उब्भो करना चाहिए थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो प्लीज लाइक, शियर और सब्सक्राब आवर चानल थैंक्यू, बाई